हेलो अमेजिंग पीपल मैं हूँ प्रति और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Trance Tarot 369 में। सो गाइज़ आज एक बार फिर से हम देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि THIRDPARTY और आपके पार्टनर के बीच में क्या चल रहा है, क्या सिचुएशन है, आ, क्या आगे होने वाला है, क्या हो सकता है, सब कुछ आज देखेंगे, चेक करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। सो गाइज हमेशा की तरह एक टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग होने वाली है, सारे साइंस और सारे एलिमेंट्स के लिए होने वाली है। सो, जितने मैसेजेस आपसे रेजोनेट करते हैं बस उतने ही आपने रखने हैं। ओके, जो मैसेजेस आपसे रेजोनेट नहीं करते हैं गाइज, अपनी सिचुएशन पे जबरदस्ती उन्हें इम्पोज नहीं करना है, वो मैसेजेस किसी और के लिए हो सकते हैं। ओके, ये एक जनरल रीडिंग होती है गाइज, बहुत सारे एनर्जीज पे बेस्ड होती है, तो ज़रूरी नहीं है कि इस रीडिंग में जो भी निकल कर आए वो सेम सिचुएशन आपकी ज़िंदगी में हो या होने वाली हो। चलिए रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। यूनिवर्स प्लीज डिवाइनली गाइड कीजिए और बताइए कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर और THIRDPARTY के बीच में क्या चल रहा है। यूनिवर्स प्लीज डिवाइनली गाइड कीजिए। Okay, nine of wands, Aries, Leo, Sag. Alright, okay, King of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Taurus, Virgo, Capricorn guys. Okay, चलिए, two of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है गाइस, ठीक है। ओके, THIRDPARTY और मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के बीच में क्या चल रहा है यूनिवर्स? डेथ, डेथ का कार्ड यहाँ पर निकल कर आ गया है गाइस। कार्ड के कॉम्बिनेशंस तो मुझे यहाँ पर कुछ बहुत बेहतरीन फील नहीं दे रहे हैं, बट स्टिल, um, यहाँ पर कुछ है जो ठीक नहीं है। कुछ क्या, यहाँ पर बहुत कुछ है गाइस इन दोनों के बीच में जो यहाँ पर ठीक नहीं चल रहा है। इस डेक से हम यहाँ पर एक कार्ड और लेंगे गाइस। ओके, सो यहाँ पर गाइस आपको एक बात बता देना चाहती हूँ, आपके जो पार्टनर हैं और THIRDPARTY है, इन दोनों के बीच में एक फेलियर की जो फीलिंग है वो यहाँ पर मुझे आ, फील करते हुए दिखाई देते हैं। ये आपके पार्टनर भी हो सकते हैं, ये THIRDPARTY भी हो सकते हैं। एक फेलियर जैसा फील इनको मिल रहा है, इनको ऐसा लग रहा है कि इस रिलेशनशिप में ना तो चीजें आगे बढ़ रही हैं, ना चीजें इनके हिसाब से मूव कर पा रही हैं। एक स्टेगनेंसी की फीलिंग इनको यहाँ पर हो रही है इस रिलेशनशिप में। इनको ऐसा लग रहा है कि चीजें रुक सी गई हैं, थम सी गई हैं, चीजें आगे नहीं बढ़ रही हैं। एक रिलेशनशिप में जो एक कंटेंटमेंट वाली फीलिंग होती है वो फीलिंग को ये महसूस नहीं कर पा रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि हार चुके हैं, थक चुके हैं, लेकिन फिर भी बस रुके हुए हैं। आ, आप में से कई लोग जो हैं गाइज यहाँ पर बता देती हूँ मैरिड पर्सन से डील कर रहे हैं और आ, ये जो भी मैरिड पर्सन है यहाँ पर, अब ये THIRDPARTY इनके स्पाउस भी हो सकते हैं, आ, कुछ भी हो सकता है गाइज यहाँ पर, लेकिन यहाँ ये जो आपके पर्सन है और THIRDPARTY है तो यहाँ पर ये बहुत कुछ मुझे आपके पर्सन की एनर्जी लगती है। ये ऑलरेडी मैरिड हैं। ये अब गाइज देखिए यहाँ पर मैं इररिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर की बात कर रही हूँ, यहाँ पर हम सिर्फ एनर्जीज के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये जो है अपने फैमिली से, अपने परिवार से बंधे हुए हैं, शादीशुदा इंसान है, इनके घर में परिवार में लोग हैं, इनके सराउंडिंग्स में लोग हैं। ये अपने घर में ही शायद एक मात्र ऐसे इंसान है, छोटा सा सेट ऑफ पीपल के लिए बात कर रही हूँ मैं, जो कि अर्निंग है और ये अपने पूरे परिवार की देखरेख करते हैं। इनके ऊपर जिम्मेदारियां इतनी हैं कि ये चाहते हुए भी THIRDPARTY से बाहर नहीं निकल सकते। हालाँकि जगलिंग में है, बहुत सारा यहाँ पर जगल कर रहे हैं, सोच रहे हैं क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। एक एक अजीब सा कश्मकश है इनके दिल में, चाहते कुछ और हैं, कर कुछ और रहे हैं। दिल कहीं पे है इनका और दिमाग कहीं और है, ख्वाहिशें कुछ और हैं लेकिन कर कुछ और रहे हैं। बहुत एक जैसे बोलते हैं ना, इंसान बस किसी सिचुएशन में होता है लेकिन उसका दिल जो है कुछ और ही चाहता है। इस तरह की फीलिंग्स यहाँ पर मुझे इन कार्ड्स में देखने को मिलते हैं। यहाँ पर गाइस मुझे THIRDPARTY के बहुत ज्यादा फीलिंग्स नजर नहीं आते हैं, यहाँ पर मुझे बहुत ज्यादा फीलिंग्स जो हैं आपके पर्सन के नजर आते हैं। और यहाँ पर इनको ऐसा लगता है कि ये जो रिलेशनशिप है ये गाइस बहुत सारे लोगों के लिए, मेजॉरिटी ऑफ पीपल के लिए आपको बता देना चाहती हूँ कि ये जो है इनका रिलेशनशिप ये कोई बहुत अच्छे पैथ से नहीं गुजर रहा है। चाहे दुनिया जमाने को लगे या आपको लगे, किसी को भी लगता हो आ, कि ये जो रिलेशनशिप है बहुत ही अच्छा रिलेशन जा रहा है, बहुत खूबसूरत इन दोनों के बीच में सब कुछ चल रहा है, इनकी जिंदगी में बहारें आई हुई हैं, तो यहाँ पर ऐसा कुछ सीन नहीं है गाइस। ये हाथी के दांत हैं, खाने के कुछ और हैं, दिखाने के कुछ और ही हैं। सो, यहाँ पर ये जो डेथ का कार्ड है गाइज, कुछ लोगों के लिए THIRDPARTY और आपके पार्टनर के बीच में चीजें आ, बिल्कुल ठीक नहीं है और शायद ये अपनी अपनी राह चुन सकते हैं, इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर मिलते हैं। थर्ड डेथ का कार्ड यहाँ पर एक नई शुरुआत को भी बताता है, तो ये भी हो सकता है गाइज कि यहाँ पर ये दोनों जो है अपने अपने राह को चुन लेंगे बहुत जल्दी। दोनों ही कुछ तो यहाँ पर मैनिफेस्ट करते हुए मुझे दिखाई देते हैं। कुछ सेट ऑफ पीपल के लिए आपको बता देती हूँ गाइस कि THIRDPARTY और आपके पार्टनर ये दोनों ही एक दूसरे के साथ रहना नहीं चाहते हैं।
दोनों ही अपनी अपनी राह चुनने के बारे में सोच रहे हैं, अपने दिल में चाहते हैं कि एक नई शुरुआत हो, इनकी ज़िंदगी में प्यार हो, सच्चाई हो, ऑनेस्टी हो, डिसलॉयल्टी ना हो। एक प्यार में जो कमिटमेंट होता है, एक रिश्ते की जो फाउंडेशन होती है, वो फाउंडेशन के बारे में यहाँ पर ये जो दोनों हैं मुझे सोचते हुए दिखाई देते हैं। कुछ लोगों के लिए गाइस यहाँ पर यह भी मुझे समझ में आता है कि THIRDPARTY और आपके पार्टनर के बीच में यहाँ पर कुछ पैसों का लेन देन चल रहा है और यहाँ पर जो है इन दोनों ने मिलकर यहाँ पर कुछ तो इन्वेस्ट किया है <clears throat> या फिर ये करने वाले हैं। और ये रिलेशनशिप जो है लॉजिक्स के बेसिस पे बहुत ज़्यादा बना है, लॉजिक्स के बेसिस पे। यहाँ पर म्यूचुअल बेनिफिट्स भी देखा गया है कुछ लोगों के केस में। तो आ, कुछ लोगों के केस में गाइज यहाँ पर मॉनिटरी बेनिफिट्स देखे गए हैं, पैसे रुपए जो हैं THIRDPARTY के से जो आपके पर्सन को जो है यहाँ पर काफी सपोर्ट मिलता है। आ, कुछ लोगों के केस में गाइज THIRDPARTY और आपके पार्टनर या तो कोई नया घर लेने वाले हैं या नया कार कुछ लेने वाले हैं। कुछ यहाँ पर ये फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट के बारे में दोनों मिलकर करने के लिए सोच रहे हैं, लेकिन यहाँ पर प्यार वाली कोई फीलिंग मुझे नजर नहीं आ रही है। ओके, चलिए सेकेंड डेक से कुछ और कार्ड्स ले लेते हैं। यूनिवर्स प्लीज डिवाइनली गाइड कीजिए और बताइए कि और ऐसा क्या है जो यहाँ पर मेरे व्यूअर्स को जानना जरूरी है। THIRDPARTY और मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के बीच और क्या चल रहा है और क्या ऐसी इंफॉर्मेशन है यूनिवर्स जो हमें यहाँ पर जाननी जरूरी है, प्लीज बताएँ। और हमें यहाँ पर क्या जानना जरूरी है यूनिवर्स प्लीज डिवाइनली गाइड कीजिए। और ऐसा क्या चल रहा है इन दोनों के बीच में जो मेरे व्यूअर्स को यहाँ पर जानना जरूरी है, प्लीज डिवाइनली गाइड कीजिए universe. Okay, nine of wands guys देखिए, this is the double confirmation. Nine of wands, failure, a complete failure, जहाँ पर आकर इंसान थक जाता है, हार जाता है, उसको और कुछ नहीं करना है, और कुछ नहीं, बस बहुत हुआ, अब और नहीं, ऐसी यहाँ पर फीलिंग आ रही है। सो, यहाँ पर नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड निकल कर आया है गाइस, एक कंप्लीट फेलियर की फीलिंग यहाँ पर मिलती है। आ, बहुत ज़्यादा यहाँ पर कुछ आ, करने का सोच नहीं रहे हैं इस रिलेशनशिप में और ज़्यादा एफर्ट्स से डालना चाहते नहीं हैं। Half way success half way failure की फीलिंग है, लेकिन फिर भी इनको ऐसा लगता है कि बस ज़िंदगी है, चले जा रही है, आ, कुछ ज़्यादा एफर्ट्स अब लगाना चाहते नहीं हैं, जो जैसा चल रहा है बस चलने दीजिए, इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर मिलते हैं। सेवन ऑफ पेंटिकल्स का यहाँ पर कार्ड निकल कर आया है गाइज।
Um, कुछ लोगों के केस में गाइज आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर THIRDPARTY जो है वो फिर भी हिम्मत हारने को तैयार नहीं है। उनको लग रहा है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, आ, आ, चाहते हैं कि इस रिलेशनशिप में फ्यूचर आ, को सिक्योर किया जाए, फिर भी अपने इस रिलेशनशिप को बचाना चाहते हैं। आ, कुछ लोगों के केस में गाइस THIRDPARTY फिर भी सोच रहे हैं कि नहीं, इस रिलेशनशिप में अभी भी कुछ उम्मीदें बाकी हैं, कुछ हो सकता है, आगे जाया जा सकता है, अगर वो कोशिशें करेंगे तो यहाँ पर काफ़ी कुछ बात जो है वो बन सकती है। कोशिशें कर रहे हैं, एफर्ट्स डाल रहे हैं इस रिलेशनशिप में, अपनी तरफ से पूरा एक जो है कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, चाहे वो इमोशनली हो, चाहे कुछ भी किसी भी तरह से हो, लेकिन डालना जरूर चाहते हैं। और यहाँ पर देखिएगा इस थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड हमारे पास निकल कर आ चुका है, थ्री ऑफ पेंटिकल्स। और यहाँ पर इन दोनों के बीच में काफी कुछ लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, काफी कुछ यहाँ पर बातचीत चल रही है, डिस्कशन चल रहा है। इन दोनों के सराउंडिंग्स में भी, चाहे वो फ्रेंड्स हो, फैमिली हो, चाहे ये जॉइंट फैमिली में भी क्यों ना रहते हो, तो दोनों के बीच में काफी कुछ यहाँ पर झगड़ा चल रहा है। जॉइंट फैमिली में अगर ये दोनों रहते हैं तो यहाँ पर फैमिली मेंबर्स के साथ इनकी बन नहीं रही है। ये भी पॉसिबिलिटी है कि आपके पार्टनर यहाँ पर या फिर ये THIRDPARTY जो है ये मतलब इस हद तक यहाँ पर टेंशन का माहौल है कि ये घर छोड़ छोड़ भी सकते हैं। इस तरह के फीलिंग्स भी यहाँ पर इस रीडिंग में मिलते हैं। ये एक दूसरे को छोड़कर जाने के लिए तत्पर हो जाएँगे और गुस्से में एक मतलब इतना ज्यादा यहाँ पर टॉक्सिसिटी बढ़ चुका है इस रिलेशनशिप में कि यहाँ पर बहुत ज्यादा मतलब एक हॉट जो कॉन्वर्सेशन होता है, एक हॉट जो डायलॉग डिलीवरी हो जाती है, हॉट डिस्कशन जो हो जाता है, बहुत अपशब्दों का इस्तेमाल हो जाता है, इस तरह की चीजें यहाँ पर चल रही हैं। तो यहाँ पर गाइज कुछ लोगों के केस में आपको बताना चाहती हूँ मैं कि ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ इन दोनों के बीच में हो रहा है, बाहरी लोगों के इन्फ्लुएंस में भी इन दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं और बाहरी लोगों की वजह से भी हो रहे हैं। कुछ लोगों के केस में गाइज THIRDPARTY आपके बारे में जानती है, आपका और THIRDPARTY का ऑलरेडी एनकाउंटर हो चुका है, आप ऑलरेडी THIRDPARTY के साथ में आपकी बातचीत हो चुकी है और आपको लेकर इन दोनों के बीच में यहाँ पर काफी लड़ाई झगड़े चल रहे हैं। कुछ लोगों के केस में गाइस THIRDPARTY और आपके पार्टनर का जो है लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, लेकिन वहाँ से बैठे हुए भी THIRDPARTY आपके पार्टनर को फुल ऑन कंट्रोल में किए हुए हैं, इन पर कंप्लीट स्पाई बनाए हुए हैं, ये क्या कर रही हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, आपके पर्सन कहाँ आते हैं, कहाँ जाते हैं। यहाँ तक कि ये भी पॉसिबिलिटी मुझे यहाँ पर नजर आती है इस रीडिंग में कि आपके पर्सन से ये स्क्रीनशॉट्स भी मांग लेते होंगे कि अगर वो इतने बजे से इतने बजे तक बिजी थे या फोन कॉल पे थे या किसी से व्हाट्सएप पे चैटिंग कर रहे थे या ऑनलाइन ये किसी भी सोशल प्लेटफॉर्म पे इनको दिखे हैं, तो ये इनसे स्क्रीनशॉट्स भी मांग लेते होंगे कि वो किससे बात कर रहे थे।
या किसके साथ इतनी देर तक एंगेज थे, इस तरह के फीलिंग्स भी यहाँ पर इस रीडिंग में मिलते हैं। यूनिवर्स प्लीज डिवाइनली गाइड कीजिए और कुछ कार्ड्स दे दीजिए। गाइज यहाँ पर कुछ लोगों के लिए आ, मुझे इस रीडिंग में, हालाँकि मैंने काफी दिनों से हेल्थ रीडिंग करना बंद कर दिया है, आ, मैं इन रीडिंग्स के बीच में हेल्थ के बारे में कुछ नहीं बताती हूँ क्योंकि लोगों को सिर्फ THIRDPARTY के बारे में जानना होता है, हेल्थ के बारे में नहीं जानना होता है। लेकिन इस रीडिंग में यहाँ पर मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग वाइब्स मिल रहे हैं, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि यहाँ पर जो है मुझे ऐसा फील मिलता है कि THIRDPARTY या फिर आपके जो पार्टनर हैं, इन दोनों में से यहाँ पर किसी एक की जो है तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है और ये थोड़े इस हद तक सीवियर हो सकते हैं कि इनको हॉस्पिटलाइज्ड करना पड़ सकता है। सो, अगर आप अपने पार्टनर के कांटेक्ट में हैं या लेस कांटेक्ट में हैं तो आप उनको बोलिए कि अपने सेहत का अच्छे से यहाँ पर आ, ख्याल रखने की बहुत ज़रूरत है। ओके, ऑलराइट, चलिए, ऑलराइट, व्हील ऑफ फॉर्चून का यहाँ पर कार्ड निकल कर आ चुका है गाइस। सो यहाँ पर देखिए गाइस, व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड हमारे पास राइट बिलो डेथ कार्ड निकल कर आया है, which clearly means and which clearly says कि यहाँ पर जो है कुछ नई शुरुआत होने वाली है और किसी चीज का अंत होने वाला है। सो, यहाँ पर एक साइकिल जो है गाइज, ये देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून का यहाँ पर कार्ड है, एक साइकिल मुझे जो है इन दोनों के बीच में एंड होता हुआ नजर आता है। सो गाइज यहाँ पर मुझे इन दोनों के बीच में बहुत कुछ अच्छे फीलिंग्स तो मिलते नहीं हैं। ये इन दोनों का जो साइकिल है वो यहाँ पर एंड होता हुआ दिखाई देता है और ऐसा लगता है कि अब बहुत ज्यादा टाइम तक जो है ये दोनों साथ में रहने वाले नहीं हैं, क्योंकि दोनों ही अपने अपने मैनिफेस्ट कर रहे हैं, अपने अपने प्यार को, अपनी अपनी इच्छाओं को, अपने अपने विशेस को यहाँ पर मैनिफेस्ट कर रहे हैं। बहुत छोटा सा सेट ऑफ पीपल यहाँ पर ऐसा है THIRDPARTY को लेकर के जहाँ पर THIRDPARTY फिर भी हिम्मत हारने को रेडी नहीं है और ये फिर भी जो है अपने रिलेशनशिप में एफर्ट्स डालने के लिए तत्पर हैं। लेकिन यहाँ पर आपके जो पार्टनर हैं ये मुझे बिल्कुल भी ज़्यादा कुछ एफर्ट्स लगाते हुए दिखाई नहीं देते हैं। बस जो जैसा चल रहा है वैसा चल रहा है, बस जिए जा रहे हैं, उस तरह की फीलिंग्स हैं। लेकिन अगर इस तरह की फीलिंग्स हैं तो आपके पार्टनर इस चीज से बाहर आने के लिए कुछ कर क्यों नहीं रहे हैं, उसके लिए हम एक कार्ड जरूर निकालेंगे। ओके, चलिए, so universe please divinely guide कीजिए और बताइए कि अगर मेरे व्यूअर्स के पार्टनर इतने ही यहाँ पर खुद को फेलियर की फीलिंग में देख रहे हैं, जिसके लिए कि हमारे पास डबल कंफर्मेशन आया। Guys nine would be the number, नौ नंबर किसी के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, so take it how it resonates. Alright, So universe please divinely guide कीजिए और बताइए कि इतना फेलियर की फीलिंग में अपने आप को महसूस कर रहे हैं, मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं, इतना जगल कर रहे हैं। डेथ का कार्ड यहाँ पर हमारे पास निकल कर आया है, कुछ खत्म होने वाला है, कुछ नई शुरुआत होने वाली है with this, with the combination of this death and wheel of fortune. तो मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर हैं उन्होंने क्या सोचा है इस रिलेशनशिप के बारे में, अब क्या करना चाहते हैं वो आगे इस रिलेशनशिप में। एस ऑफ कप्स का कार्ड यहाँ पर निकल कर आया है गाइस। एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। ये देखिए गाइस, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। प्यार चाहिए अपनी जिंदगी में, आपके पार्टनर को प्यार चाहिए। इनको एक एम्प्टीनेस की फीलिंग हो रही है, इनको प्यार चाहिए, बहुत सारा प्यार चाहिए, इमोशनल बॉन्डिंग चाहिए, एक ऐसा रिश्ता चाहिए इनको जहां पर ये खुद को खुलकर एक्सप्रेस कर सकें, खुलकर जी सकें, खुलकर प्यार कर सकें, खुलकर अपनी बातों का, अपने इमोशंस का इजहार कर सकें। इनको एक खुलापन चाहिए प्यार में, इनको एक कंटेंटमेंट चाहिए, कमिटमेंट चाहिए, बहुत सारा प्यार इनको चाहिए। ये बहुत खालीपन सा जो है इनकी जिंदगी में महसूस कर रहे हैं। तो यूनिवर्स अगर इनको इतना प्यार चाहिए, कंटेंटमेंट चाहिए, तो क्या क्या ये कोई एक्शन लेंगे आगे बढ़ने के लिए इसमें? क्या ये THIRDPARTY से बाहर आने के लिए कोई एक्शन लेंगे? क्या मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर हैं वो इस THIRDPARTY के रिलेशनशिप से बाहर निकलने के लिए कोई एक्शन लेंगे? अगर ये इतने ही दुखी नजर आ रहे हैं इस रिलेशनशिप में, तो क्या ये इस रिश्ते से बाहर आने के लिए कोई एक्शन लेंगे? यूनिवर्स प्लीज डिवाइनली गाइड कीजिए और बताइए, क्या इस रिलेशनशिप से बाहर आने के लिए कोई एक्शन लेंगे? एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड हमारे पास निकल कर आया है गाइज। एक्शन तो नहीं, एक्शन का तो हमारे पास यहाँ पर कोई कार्ड नहीं आया है निकल कर, लेकिन मेहनत जरूर कर रहे हैं, काफी कुछ um, um, मतलब थक चुके हैं एफर्ट्स लगा लगा के, लगा लगा के, मेहनत बहुत ज्यादा कर रहे हैं, लेकिन इनको जो है रिजल्ट्स अभी तक कुछ मिला नहीं है। मेजॉरिटी ऑफ पीपल के लिए गाइज ये जो मेरे पास कार्ड निकल कर आया है, ये कार्ड कहता है कि ये THIRDPARTY से निकलने के लिए फिलहाल कुछ एक्शन तो नहीं ले रहे हैं, लेकिन ये THIRDPARTY वाला ही जो रिलेशनशिप है उसी में मेहनत कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि ठीक है कभी तो कुछ ठीक होगा, कुछ तो मेहनत कर रहे हैं, एफर्ट्स डाल रहे हैं, सोच रहे हैं कि ठीक है जो है जैसा है चलाते हैं अभी, कुछ छोटे से सेट ऑफ पीपल के लिए बात मैं कह रही हूँ गाइस, क्योंकि एक्शन का हमारे पास कोई कार्ड निकल कर नहीं आया है। हमने फर्स्ट कार्ड निकाला तब इनकी इच्छाओं का, इनकी विशेष का कार्ड निकल कर आया था। सेकंड कार्ड हमने निकाला तब हमारे पास एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड निकल कर आया है। सो, यहाँ पर गाइस देखिए, बहुत ज्यादा तो मैं ये नहीं कहूंगी आपको कि आपके जो पार्टनर हैं इससे बिल्कुल ही निकल रहे हैं फिलहाल, लेकिन यहाँ पर कुछ खत्म होता मुझे दिखाई देता है। For few of you guys यहाँ पर कुछ चीज खत्म होने वाली है इन दोनों के बीच में, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कोई प्यार वाली फीलिंग निकल कर नहीं आई है, कोई कमिटमेंट, कोई बॉन्ड वाली फीलिंग निकल कर नहीं आई है। सारी जो फीलिंग्स हैं वो एक बंधे हुए होने की फीलिंग्स, एक फेलियर की फीलिंग, एक जगलिंग की फीलिंग, THIRDPARTY की फीलिंग, कुछ खत्म होने की फीलिंग, कुछ नई शुरुआत की फीलिंग, इच्छाओं की फीलिंग, एफर्ट्स लगाने की फीलिंग, अपनी विशेष को पूरा करने की फीलिंग, ये सारी फीलिंग्स यहाँ पर जो है वो निकल कर आई हैं। तो THIRDPARTY और आपके पार्टनर के बीच में चीजें यहाँ पर मुझे अच्छी तो दिखाई नहीं देती हैं गाइज। ऐसा बिल्कुल नहीं कहूंगी कि THIRDPARTY यहाँ पर ये ड्रामा कर रही है, वो ड्रामा कर रही है। हम लोग सब, अ, मैच्योर हैं और हम सब ये बात समझते हैं कि अगर THIRDPARTY और आपके पार्टनर एक साथ एक, अम, रिलेशनशिप में बंधे हैं तो, अम, ये रिलेशनशिप से बाहर आने के लिए उनकी भी कुछ सिचुएशंस हैं, उनकी भी कुछ, अम, परिस्थितियां हैं जो क्रिएट होंगी जिसकी वजह से वो निकलेंगे। और जो भी आपके पार्टनर ने आपके साथ किया है, कुछ यहाँ पर कर्मा का भी साइकिल होता है, इनके कुछ प्रीवियस कर्मास भी होते हैं जिसकी वजह से ये THIRDPARTY में पड़ जाते हैं और फिर वो साइकिल कंप्लीट होता है और वो साइकिल कंप्लीट करना पड़ता है, वो यूनिवर्स का कॉल होता है गाइज। ऑलराइट, सो यहाँ पर देखिए, ये this is also the card of karma. तो यहाँ पर मुझे इनका एक जो साइकिल है कर्मा का, या इनका जो एक साथ में रहने का जो साइकिल है वो मुझे एंड होता हुआ दिखाई देता है। यहाँ पर एक नई शुरुआत भी होते हुए दिखाई देती है कुछ लोगों के लिए। तो THIRDPARTY और आपके पार्टनर गाइज, कुछ लोगों के लिए तो यहाँ पर एक नई शुरुआत होने वाली है, इनमें अलगाव की स्थिति यहाँ पर मुझे दिखाई देती है। कुछ लोगों के लिए THIRDPARTY आपके पार्टनर, अ, घर छोड़ने की पूरी स्थिति में है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़ों की फीलिंग मिलती है। कुछ लोगों के लिए आपके जो पार्टनर हैं THIRDPARTY में पड़े हुए हैं, इनके ऊपर बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, इसीलिए ये यहाँ पर फंसे हुए हैं और एक फेलियर की जो है, अ, फीलिंग में यहाँ पर जी रहे हैं, पर बहुत दुखी हैं, इनको बहुत दुख हो रहा है अंदर से, बहुत पेन में ये अपने आप को महसूस कर रहे हैं। ऑलराइट, सो गाइस, फिलहाल के लिए यही थी आपकी छोटी सी प्यारी सी कलरफुल ब्यूटीफुल रीडिंग। अगर रीडिंग पसंद आई है तो please do like, subscribe and share, और मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक के लिए bye bye and take good care of yourself.